Hello everyone, welcome to our channel. आज का वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है, French curve का यूज़ कैसे करें, इसे शेपर भी कहा जाता है। मेरे पास काफ़ी रिक्वेस्ट आई थी, तो आज मैं इसी से आपको प्रिंसेस कट का शेप देना, नेक का शेप देना और आर्म होल का शेप देना बताऊंगी। तो यहाँ पर मैंने बेसिक मार्क किया हुआ है आर्म होल का। इसमें शेप कैसे देते हैं मैं बिगनर्स के अकॉर्डिंग बताऊंगी। यहाँ पर सबसे पहले आर्म होल लाइन का सेंटर निकाल लीजिए। तो हमने यहाँ सेंटर का मार्क किया है। उसके बाद फ्रंट और बैक का शेप देंगे। तो हम नॉर्मली फ्रंट में एक इंच और बैक में डेढ़ इंच पर मार्क करते हैं। देखिए कॉर्नर पर रखना है आपको। इस तरीके से आप अंदाज से भी दे सकते हैं शेपर रख के, लेकिन मैं बिगनर के अकॉर्डिंग बता रही हूँ। अब यहाँ पर एक इंच पर भी एक मार्क कर देंगे। हमारा बैक और फ्रंट दोनों का हो गया है। अब शेपर ले लेंगे हम और सबसे पहले ये जो डेढ़ इंच वाला मार्क है बैक का है, तो बैक के लिए आपको कुछ इस तरीके से रखना है। सेंटर पर टच होना चाहिए और इधर इस लाइन पर टच होना चाहिए और जो हमारा डेढ़ इंच का निशान है उससे मिलते हुए हमें इसी तरीके से रख देना है। डेढ़ इंच का जो निशान हमने लगाया है बैक पार्ट का, देखिए बैक का शेप आपको French curve से कुछ इस तरीके से दे देना है। मैं थोड़ा सा इसे डार्क कर देती हूँ। हमने पॉइंट्स को मिलाते हुए रखा। अब हम फ्रंट का शेप थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालते हुए रखेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। यहाँ पर जाकर हमें इसे बिल्कुल ऐसे ही कॉर्नर पर टच करना है और हमने एक इंच वाले निशान से इस तरीके से मिलाते हुए रखा है। और फ्रंट का शेप हम थोड़ा सा बाहर की तरफ निकाल कर देते हैं। देखिए जैसे कि मैंने बताया है, मैं इसे थोड़ा सा और डार्क कर दूंगी। ये देखिए हमने फ्रंट का शेप लगा दिया है। इस तरीके से आपको शेपर का यूज़ करना है। अब हम नेक का शेप लगाना सीखेंगे। तो सबसे पहले आप नेक की लेंथ और विड्थ का मार्क कर लीजिए, जितने भी आपको नेक की लेंथ और विड्थ चाहिए। उसके बाद हम डायरेक्ट शेपर से शेप लगा देंगे। तो मैंने इस तरीके से मार्क कर दिया है। अब हम शेपर लेंगे और इस तरीके से रख देंगे तो आपका परफेक्ट राउंड शेप यहाँ पर बन जाएगा। अगर आप वी लाइट सा वी देना चाहते हैं तो वो भी आप इस शेपर से दे सकते हैं। देख सकते हैं परफेक्ट एक राउंड शेप बन गया है। अब यहाँ पर मैंने डार्ट के लिए मार्क किया है, तो आपको प्रिंसेस कट के शेप के लिए कुछ इस तरीके से बर्स्ट पॉइंट वाले मार्क से मिलाकर रख देना है और इजीली आप इस शेपर से परफेक्ट प्रिंसेस कट का शेप दे सकते हैं। तो आपने देखा कई तरीके से आप इस French curve को यूज़ करके काफ़ी स्मूथ फिनिश दे सकते हैं अपनी स्टिचिंग के लिए। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया हो और आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी वीडियो के लिए। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.